नमस्कार दोस्तों, आप सबका हमारे इस YouTube channel astro CP Tripathi में बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, आज हम उपस्थित हुए हैं 21 जून 2020 को लगने वाले सूर्य ग्रहण के बारे में जानकारी को लेकर के। मित्रों, आषाढ़ कृष्ण पक्ष अमावस्या रविवार तदनुसार 21 जून को खंड ग्रास सूर्य ग्रहण जो कि चूड़ामणि योग युक्त लगेगा। यह कुंडलाकार होगा जो भारत में दिखाई देगा। यह खंडग्रास सूर्य ग्रहण मृगशिरा नक्षत्र में प्रारंभ होगा एवं उसकी समाप्ति अर्थात मोक्ष आर्द्रा नक्षत्र में होगी। सार्वभौमिक परिदृश्य में इसका समय भारतीय स्टैंडर्ड टाइम के अनुसार ग्रहण का स्पर्श प्रातः नौ बजकर सोलह मिनट पर होगा। मध्य इसका बारह बजकर दस मिनट पर होगा एवं सूर्य ग्रहण का मोक्ष काल तीन बजकर चार मिनट पर होगा। ये पूरे भारतवर्ष का समय है। ध्यान रखें, सूर्य ग्रहण का समय अपने अपने स्थान के अनुसार अलग अलग होता है, ये जरूर ध्यान रखेंगे। काशी में इस सूर्य ग्रहण खंड सूर्य खंड सूर्य ग्रहण का सूतक 12 घंटा पूर्व अर्थात 20 जून शनिवार की रात दस बजकर इकतीस मिनट रात्रि से प्रारंभ हो जाएगा। मंदिर के पट बंद हो जाएंगे। शास्त्रीय नियम के अनुसार इसका पालन किया जाएगा। 21 जून रविवार को सूर्य ग्रहण का स्पर्श दिन में दस एक बजकर इकतीस मिनट पर शुरू होगा। इसका चरम मध्य दोपहर बारह बजकर अट्ठारह मिनट पर होगा। ग्रहण का मोक्ष दिन में दो बजकर चार मिनट पर होगा। ये सूर्य ग्रहण जो अब मैं बताया हूँ ये काशी का है। मित्रों, ग्रहण काल में क्या नहीं करना चाहिए ये हम आपको बता रहे हैं। ग्रहण काल में किसी भी नए कार्य का शुभारंभ न करें। सूतक के समय भोजन बनाना और खाना वर्जित है। देवी देवताओं की मूर्ति और तुलसी के पौधे का स्पर्श नहीं करना चाहिए। ग्रहण में क्या काम करना चाहिए? तो ग्रहण के समय भगवान का ध्यान और भजन करना चाहिए। मंत्रों का उच्चारण करें। ग्रहण समाप्ति के बाद घर पर गंगा जल का छिड़काव करें। सूतक काल के पहले तैयार भोजन को बर्बाद न करें, बल्कि उसमें तुलसी या कुश जरूर डाल करके भोजन को शुद्ध करें।
ग्रहण काल में गर्भवती महिलाएं रखें विशेष ध्यान, क्या करना चाहिए उन्हें और क्या नहीं करना चाहिए। तो ज्योतिष शास्त्र और धार्मिक मान्यताओं के अनुसार चंद्र ग्रहण अथवा सूर्य ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को घर के बाहर नहीं आना चाहिए, क्योंकि ग्रहण की छाया का कुप्रभाव गर्भस्थ शिशु पर पड़ने का डर रहता है। माना जाता है कि ग्रहण के सबसे ज़्यादा गर्भवती यानी प्रेग्नेंट महिलाएं प्रभावित होती हैं। ग्रहण काल में उन्हें कुछ विशेष सावधानी बरतनी चाहिए। मान्यता है कि ग्रहण का असर गर्भ में पल रहे शिशु पर पड़ता है। ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को किन किन बातों का खास ख्याल रखना चाहिए, ये हम आपको यहाँ बता रहे हैं। सूर्य ग्रहण का महत्व आइए जानते हैं, गर्भवती महिलाओं को क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। ग्रहण के दौरान सावधानी तो सभी को बरतना चाहिए, जैसे खाली आंखों से सूर्य ग्रहण को ना देखें। ऐसा करने से वायुमंडल में मौजूद हानिकारक रेंज आंखों की सेहत खराब कर सकती है। आंखों की रोशनी पर भी नकारात्मक प्रभाव डाल सकती है। कहा जाता है कि इस दौरान गर्भवती महिलाओं को खास सुरक्षा का ध्यान रखना चाहिए ताकि मां के साथ ही होने वाला बच्चा भी ग्रहण के अशुभ प्रभाव से बचा रहे। न करे सुई धागे का प्रयोग। ग्रहण के दिन गर्भवती महिलाओं को कोई भी चीज़ काटनी नहीं चाहिए और न ही सुई धागे का प्रयोग करना चाहिए। ये चीज़ें होने वाले बच्चे के लिए सही नहीं मानी जाती है। नुकीली और धारदार वस्तु के प्रयोग से बचना चाहिए। यह गर्भ में पल रहे शिशु के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। आराम करें, बाहर ना निकलें। यदि आपके घर में कोई गर्भवती महिला है तो ग्रहण के दौरान उन्हें बाहर ना निकलने दें। सूर्य ग्रहण के दौरान सोने की मनाही होती है, लेकिन गर्भवती महिलाओं को इसमें कुछ छूट दी गई है। लेकिन आप पूरा प्रयास करें कि ग्रहण के दौरान सोए नहीं, बल्कि अपने आराध्य का ध्यान करें या अपना कोई मनपसंद काम करें। सूर्य ग्रहण के पहले ही यह सूतक लग जाता है, इसलिए सूतक में ग्रहण को देखने से बचें। गर्भवती महिलाओं को ग्रहण नहीं देखना चाहिए। माना जाता है कि इससे महिलाओं के लीवर, स्किन और आंखों को बहुत ही अधिक हानि होती है। साथ ही गर्भ में पर, पल रहे बच्चे को त्वचा से जुड़ी किसी तरह की परेशानियां हो सकती हैं। यदि संभव हो तो ग्रहण के बाद गर्भवती महिलाओं को स्नान कर लेना चाहिए। ऐसा कर भगवान के सामने धूप दीप करें और कुछ एनर्जेटिक चीज़ें खाएं। वैसे तो ग्रहण काल के समाप्त होने के बाद ग्रहण काल के समाप्त होने के बाद में सभी लोगों को स्नान करना चाहिए और वस्त्र को खींच देना चाहिए, धो देना चाहिए और पुनः साफ वस्त्र को पहनना चाहिए। खास करके ज्योतिष के अनुसार जून में 21 जून को लगने वाली सूर्य ग्रहण का राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, असर इसका जानिए। मेष राशि वालों के लिए इस राशि के जातक को सफलता मिलने के आसार है, मान सम्मान में होगी बढ़ोतरी। अब हम बात करते हैं वृषभ राशि के लिए। व्यापार और नौकरा, नौकरी में परेशानी, आर्थिक नुकसान की संभावना। मिथुन राशि, दुर्घटना के आसार, वाद विवाद में परेशानी। कर्क राशि, संपत्ति के मामले में हानि। सिंह राशि, जीवन साथी का सुख लाभ प्राप्त होने के संकेत हैं। कन्या राशि, शुभ समाचार मिलेंगे। तुला राशि, वाद विवाद हो सकता है, वाणी पर नियंत्रण रखें। वृश्चिक राशि, ग्रहण ठीक नहीं, कष्टों का सामना करना पड़ सकता है। धनु राशि के लिए जीवन साथी से कष्ट। मकर राशि, ग्रहण आपके लिए शुभ है। कुंभ राशि, तनाव और मानसिक परेशानियां ला सकती है। मीन राशि के लिए बीमारी का संकट, परेशानियां बढ़ेंगी। तो ये था सूर्य ग्रहण के ऊपर हमारा व्याख्यान। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट भी करें कैसा लगा हमारा वीडियो, और मित्रों के बीच में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।